සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
तो समण संघ को खत्म करने के भी कुछ चिन्ह है। पहले समण संघ कैसे खत्म हुआ उसको भी सीख लें, क्योंकि हम समण संघ दोबारा से झाड़ पहुँच कर ठीक किया है तो इस बात को चेक कर लें कि समण संघ को जब खत्म करेंगे तो उसका सिम्टम्स और उसके साइन क्या है, उसके चिन्ह क्या है, कैसे पहचानोगे कि समण संघ खत्म किया जा रहा है। आँख खोल के रखोगे, विजिलेंट रहोगे तो पहचान जाओगे, और पहचान जाओगे तो बचा लोगे। अगर समण संघ के ग्रुप बनने शुरू हो जाए और टुकड़े हो जाए और इंडिपेंडेंट होने शुरू हो जाए, यानी कि जैसे समण संघ के घटक बन रहे हैं, अभी घटक बन रहे हैं क्योंकि काम बढ़ रहा है, और इन घटकों में अगर इंडिपेंडेंसी आ जाए और ये कहें जी हम तो अलग काम करेंगे, हमारा तो अलग चलेगा, तो ये ग्रुप बन जाएँगे। तो समझ लेना कि संघ अब टूटने लगा है, क्योंकि काम बढ़ रहा है, घटक बन रहे हैं, तो घटक इंडिपेंडेंट नहीं होते, घटक संघ के अंदर रहते हैं, उनके काम का कुछ हिस्सा इंडिपेंडेंट रहता है ताकि वो आसानी से काम करें। जैसे जवान लड़का है, घर के अंदर है, रहेगा तो घर के अंदर ही, पर काम तो वो जवानी वाले करेगा ना। अब जो बूढ़ा आदमी है वो रहेगा घर के अंदर तो काम तो बुढ़ापे के हिसाब से करेगा। अब बूढ़े आदमी को कहो जवान के हिसाब से काम कर ले, जवान को बूढ़े के हिसाब से कैसे पॉसिबल है? इसलिए सब घटक संघों का अलग अलग काम है, मगर रहेंगे तो घर में। तो अगर वो इंडिपेंडेंट उनकी इच्छा जाग जाए कि हम तो अलग काम करेंगे, तो समझ लेना कि संघ टूटना शुरू हो गया, संघ घात शुरू हो गया। ये पहला साइन है। दूसरा चिन्ह क्या है? दूसरा चिन्ह यह है कि अगर संघ में नेता पैदा हो जाए, संघ में एक व्यक्ति की बात आँख बंद करके माननी शुरू हो जाए, संघ में सवाल जवाब बंद हो जाएँ और जो एक व्यक्ति ने कह दिया वो फाइनल है, तो समझ लेना कि संघ में गुलामी की तरफ़ बढ़ना शुरू हो गया और संघ संगठन में तब्दील होना शुरू हो गया। ये ध्यान रखना कि संघ संघ के अंदर एक व्यक्ति की अगर चल रही है और सब उसके पीछे चल रहे हैं, चाहे तो वो नकारा है, चाहे तो वो निकम्मे है, चाहे तो वो आदमी दबंग है, चाहे तो वो टैक्टिसफुल है, चाहे वो कैसा भी हो सकता है, अगर एक ही आदमी चल रही है और कहीं गलत बात चल रही है उसकी, तो फिर संघ गया आपका, फिर तो वो संगठन बन गया। क्योंकि संगठनों में एक व्यक्ति की बात चलती है और वो कुछ भी बोल देता है, जो बोल देता है चल जाती है। आजकल आप देख रहे होगे कैसे चल रहा है, एक व्यक्ति बोलता है और चल जाता है, तो वो जो व्यक्ति है गलत बोले सही बोले, तो इसका मतलब वो संगठन में बदल गया है। अगर संघ पैसा लेना शुरू कर दे, पर्ची काटना शुरू कर दे, चंदे का धंधा शुरू कर दे, और संघ ये कहे बार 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 पैसे चाहिए पैसे चाहिए, बिना पैसे कोई काम होता है, आजादी ऐसा नहीं मिलती है, आजादी के लिए खर्च करना पड़ता है, और तुम कमाते हो, तुम्हें बाबा साहब का आरक्षण है, फलाना है, तुमने ये लिया, तुम कुछ नहीं कर सकते, तो पैसे दो पैसे दो पैसे दो। किसी भी तरीके से अगर संघ नाजायज पैसा कलेक्ट करता है या जायज पर्ची काटता है या पब्लिक से पैसा लेता है, तो समझ लेना कि संगठन बन गया। ये काम संगठनों का है, संघ का काम नहीं होता पैसा लेने का। संघ तो व्यक्ति इकट्ठे करता है, व्यक्ति काम अपने आप करते हैं, वहाँ कोई लेन देन होता नहीं।
अगर आपको लगे कि अब एक साथ नहीं बैठते, अलग अलग बैठते हैं, कुछ लोग अलग बैठ गए और कुछ लोग अलग बैठ गए, जिसको मंच बोलते हैं, तो समझ लेना कि अब ये संघ नहीं है। क्योंकि संघ में अगर अलग अलग बैठना शुरू हो गए, कुछ कमरों में चले गए, कुछ मंच पे बैठ गए, कुछ पीछे बैठे, कुछ आगे बैठ गए, या कुछ लोगों के लिए सीट को रिजर्व कर दिया, यहाँ ये फलाने बैठेंगे, ये हमारे फलाने बैठेंगे, ये हमारे विशिष्ट अतिथि, ये हमारे मुख्य अतिथि, ये हमारे फलाने अतिथि, तो समझ लेना कि वो संगठन हो गया, संघ खत्म हो रहा है। अगर कभी ऐसा साइन दिखाई दे कि किसी के लिए स्पेशल प्रिविलेज है या अलग स्पेशल स्थान है या रिजर्व किया हुआ है, तो उसका डट के विरोध करना है, क्योंकि संघ को खत्म नहीं करना है। कहीं ये लगे कि अब संघ के सामूहिक निर्णय मतदान से नहीं हो रहे हैं, मत से नहीं हो रहे हैं, और निर्णय कहाँ हो जाते हैं इसका पता नहीं चलता और संघ में बात आती नहीं है, तो समझ लेना कि ये संगठन बन गया। क्योंकि संगठनों के निर्णय कहाँ होते हैं, कौन करता है, इसके तो खुद के जो कार्यकर्ता सीक्रेट वाले होते हैं उनको भी नहीं पता चलता कि कहाँ क्या किसने कर दिया। संघ में सीधे तौर से कभी भी संघ राजनीति में नहीं जाता, संगठन सारे जाते हैं सीधे रूप से, ये पहचान है। इसलिए संघ कभी अगर सीधे रूप से राजनीति में जाए तो समझ लेना कि संघ खत्म हो रहा है या हो चुका है। संघ में अगर बराबरी खत्म हो जाए और गैर, गैर बराबरी आ जाए, मतलब स्टेटस की बात होने लगे, नौकरी की बात होने लगे, एज की बात होने लगे, कोई किसी भी बात को लेकर धमकाने लगे या बुद्धिमत्ता की बात होने लगे या दबाने लगे, तो समझ लेना कि संगठन में, संघ के अंदर संगठन के जो अवगुण हैं वो आने शुरू हो गए। क्योंकि संगठनों में धमकाया जाता है, एक आदमी दूसरे को बुरी तरह से धमकाता है, छोटा बड़े को धमकाता है, गरीब अमीर को धमकाता है, अमीर गरीब को धमकाता है, उनमें ये झगड़े लगातार चलते रहते हैं। इसका मतलब आपको पहचान हो जाएगी क्या है। संघ के अंदर कभी जाति का, पंथ का संगठन या घटक नहीं बन सकता, कभी नहीं बन सकता। जाति का नहीं बनेगा, वर्ण का नहीं बनेगा, मत का नहीं बनेगा, रिलीजन का नहीं बनेगा, धर्म का नहीं बनेगा, गॉड के किसी स्ट्रक्चर का नहीं बनेगा। ये कभी नहीं होते संघ के अंदर, क्योंकि संघ सभी लोगों को समाहित करता है। अगर कोई व्यक्ति जाति पर गर्व करने लगे, जाति की बात करने लगे, जाति के इकट्ठे कर ले लोग, जाति का संगठन बना ले, वर्ण का बना ले, या किसी मत का बना ले, या पंथ का बना ले, या लोगों को ये कहे कि तेरा धर्म ये, मेरा ये, मेरा ये, मेरा ये, तो वो संघ घात है। इसका मतलब वो संगठन जा रहा है, क्योंकि संगठन जितने भी बने हुए हैं, मतों के हजारों बने हुए हैं, धर्मों के हजारों बने हुए हैं, पंथ के हजारों बने हुए हैं, जातियों के तो हजारों लाखों बने हुए हैं, वो संगठन बनते हैं। संघ में ये चीज नहीं चलती, संघ में इसका जिक्र भी नहीं हो सकता। अगर कोई इसका जिक्र भी करता है तो समझ लेना कि हम संगठन की तरफ जा रहे हैं।
संघ के अंदर कार्य की प्रधानता होती है, यानी संघ में सिर्फ़ एक चीज़ है जो प्रधान है, जो प्रमुख है, कम है, यानी कर्म है, वर्क है, यहाँ वर्क ही वर्शिप है। अगर आपको लगे कि संघ में काम की बजाय चमचागिरी और चापलूसी आरंभ हो गई तो समझ लेना कि संगठन बन रहा है, संगठन बनता जा रहा है, क्योंकि जब आप किसी के काम का या किसी व्यक्ति का या किसी के नाम का खामे का चापलूसी करो और काम ना करो तो संगठनों में वही चलता है। संगठनों में काम नहीं होता, वहाँ तो चमचागिरी और चापलूसी चलती है, ये मरेगा तो हमें सीट मिल जाएगी, इसकी चापलूसी करेंगे तो जनरल सेक्रेटरी बना देगा, इसकी चापलूसी करेंगे तो मंत्री बना देगा, या कहीं किसी मेंबर बना देगा, या कहीं कोई हाउस में कुछ फिट कर देगा, ये चलता है। संघ में ये नहीं चलता। संघ में कैसा भी व्यक्ति है, अगर वो काम करेगा, संघ उसको पहचान लेता है और देर नहीं लगती यहाँ, जो काम करेगा वो सबकी निगाह में आ जाता है। इसका उदाहरण मैं आपको बता देता हूँ। ये योगेंद्र कुमार सर हैं यहाँ, ये आज की डेट में बहुत काम कर रहे हैं। उससे पहले प्रकाश सिंह सर काम कर रहे थे, ये दिन रात लगे रहते, सुबह पाँच बजे से लेकर शाम तक लगे रहते हैं। आप इनको पोर्टल पर देखते हो, ये काम करना बंद कर दें, बात खत्म हो गई, कोई और आ जाएगा काम करने के लिए। मैं काम करना बंद कर दूँगा, बात खत्म हो गई, कोई और आ जाएगा। तो यहाँ व्यक्ति की प्रधानता नहीं है, यह काम की प्रधानता है। काम जो करेगा वो आपको दिखाई देगा, उसका काम दिखाई देगा। काम नहीं करोगे वो बंदा ही गायब हो जाएगा। यहाँ से बहुत सारे बंदे गायब हो चुके हैं, जिनको काम दिए उनसे काम नहीं हुए, उन्होंने अल्ले बल्ले गाए और चले गए और ब्लेम लगा के चले गए। तो पहली और आखिरी जो प्रमुख है, प्रमुखता है और जो प्रधानता है, वो यहाँ काम की है। इसलिए काम पे ध्यान दीजिए, बाकी चीजें बेकार हैं। अगर आप काम पे ध्यान नहीं देते हैं, चापलूसी पे या बाकी चीजों पे ध्यान देते हैं, सोसेबाजी पे ध्यान देते हैं, तो वो संगठन में चलता है, यहाँ नहीं चलता। अच्छा, संघ का आप कहीं भी ढूंढ लो, कितना भी गहरा खोद लो, मालिक नहीं मिलेगा। तो हमेशा पता करते रहिए कि संघ का कोई मालिक है क्या। अगर संघ में कोई मालिक मिल जाए तो इसका मतलब ये संगठन बन गया है। तो आप कहीं तक चले जाइए, संघ में आपको मालिक नहीं मिलेगा। हाँ, संगठन का मालिक आपको बीच की कुर्सी पे बैठा हुआ मिलेगा, क्योंकि जब भी संगठन बनता है पहले वो रजिस्टर्ड होता है, और रजिस्टर्ड का मतलब है भाई मेरे नाम रजिस्ट्री है संगठन की, इसका मालिक मैं हूँ, रजिस्ट्रार के यहाँ मेरी लगी हुई है एफिडेविट, वहाँ लिखा हुआ है कि मेरे घर का पता है और मैं इसका मालिक हूँ और खाता मेरे नाम से है और मेरे बाप के नाम से है और मेरे भाई के नाम से है, और तुम चुपचाप पैसे देते जाओ भाई और हिसाब ले लेने की जरूरत नहीं है। तो संघ में कभी, क्योंकि संघ में कभी किसी कोई मालिक रहा ही नहीं आज तक, संघ का मालिक तो संघ ही होता है। यानी आप अगर समण संघी हो तो आप इसके मालिक हो, और जितने समण संघी हैं वो सारे इसके मालिक हैं। दो चार मालिक भाग जाओ, दो चार मालिक बिक जाओ, दो चार मालिकों को अगर टीबी वायरस हो भी जाए, लुढ़क जाए या मन बदल जाए तो फर्क नहीं पड़ता। यहाँ मालिकों की संख्या लाखों और हजारों करोड़ों में है, क्योंकि समण संघ में पैदाइशी हक होता है हर व्यक्ति का, हर व्यक्ति इसका जन्मजात मालिक होता है।
जो इसको पहचान लेता है, जो इसमें काम करेगा, वो एक्टिव मेंबर है, एक्टिव मालिक है, और जो इसको नहीं पहचानता वो इनएक्टिव मालिक है। जब चाहे जब काम करे, अपना मालिकाना हक इसमें लेगा। और क्या मालिकाना हक है? भाई काम करोगे तो मालिकाना हक है, या तो काम ही मालिकाना हक है, तो काम करना है तो समण संघ का कोई मालिक नहीं है। तो समण संघ हमेशा जितने लोग हैं वो खुले में बात करेंगे, वो बंद कमरे में बात नहीं करते, वो खुले में बात करते हैं, ओपन बात करते हैं। तो जो बंद कमरों में बात होती है वो संगठनों की होती है, वो गुप्त मंत्रणा होती है, कमरे में बंद हो जाते हैं और वहां चार पांच लोग कुकू पे पे कुकू पे पे करते हैं और वहां से कुछ निकाल के लाते हैं और वो कहते हैं भाई ये ये फाइनल हो गया और ये हो गया, लोगों को पता नहीं है, बाकी कहते हैं हाँ ठीक है ठीक है। अगर ऐसा होना शुरू हो जाए, बंद कमरे में डिसीजन होने शुरू हो जाए, हाउस में डिसीजन ना हो, तो समझ लेना कि अब ये संगठन बन गया है और इससे निपट लेना अच्छी तरह से। तो यहाँ जितने भी निर्णय होते हैं वो सामूहिक होते हैं। अगर निर्णय सामूहिक ना हो और निर्णय दो चार पांच लोग करें तो इसका मतलब ये संगठन बन गया, ये संघ नहीं है, ये पहचान है आपको। ये आपको संघ की पहचान जो जीवन भर आपको काम आएंगी, आपको ये पहचानने में काम आएंगी कौन सा संगठन है और कौन सा संघ है। तो संघ के अंदर एक खास बात होती है, आपने देखा होगा बुद्ध से लेके बाबा साहब से लेके जिन लोगों ने भी समण संघ का बात कही है, वो कभी भी विरोध पे काम नहीं करते। मतलब किसी को गाली नहीं बकेंगे, किसी को विरोध में नहीं ले लेके आएंगे, वो अपना काम करते हैं, वो अपने वेलफेयर के लिए काम करते हैं। वो जैसे आपने देखा होगा कि आजकल जितने भी लोग हैं वो विरोध कर करके, दुश्मन दुश्मन करके, दुश्मन दुश्मन कर करके और खामे का हमको दुश्मन बनाते रहते हैं। मगर समण संघ में ना दुश्मन की बात की जाती, ना उसका जिक्र किया जाता। यहाँ दोस्तों की बात की जाती है और अपने लोगों की बात की जाती है, उन्हीं का जिक्र होता है और उन्हीं का काम होता है। तो अगर कोई दुश्मन दुश्मन करे और खुद का काम ना करे और दोस्तों को ना ढूंढे तो वो संगठन में होता है, वो संघ में नहीं होता। और सबसे आखिरी और इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको कोई संघ में पद दे दे, आपको प्रतिष्ठा दे दे, आपको मान्यता दे दे, इसका मतलब वो संघ नहीं है, संगठन है। संघ के अंदर ना तो पद है, ना प्रतिष्ठा है, ना ही कोई पोजीशन है, ना ही मान है, ना ही सम्मान है। यहाँ सिर्फ सबको सर कह के बोला जाता है और महिलाओं को बहन जी कह के बोला जाता है। और समण संघ के अंदर कोई किसी का, संघ के अंदर कोई किसी का खाता नहीं। संगठन में तो पैसे इकट्ठे होते हैं, संगठन वाले खर्च कर लेते हैं, वो संगठन की पहचान है। मगर संघ में यहाँ कोई खाता नहीं है, इसलिए पैसा नहीं इकट्ठा होता, तो इसलिए कोई किसी का खाता नहीं, तो रोटी भी अपनी लेके आते हैं, वाहन में भी अपने आते हैं, या पैसा देते हैं, या किसी शहर में भी जाते हैं तो अपना देंगे। तो यहाँ कहीं किसी को, जैसे आजकल चल रहा है कि पेड वर्कर चल रहे हैं, यहाँ कोई पेड वर्कर नहीं है। संघ में कभी कोई पेड वर्कर नहीं होता। संघ में तो सब काम करते हैं, क्योंकि संघ में संख्या लाखों में होती है, करोड़ों में होती है। तो इसलिए संघ की ये छोटी छोटी मोटी मोटी पहचान है।
अगर कभी आपको लगे कि समण संघ इसमें से कहीं हिल रहा है, कोई बात हो रही है, तो जहाँ पोर्टल पे हो वहीं अपना बटन दबा के और वहीं बोल देना। उसका फ़ायदा ये होगा कि जो व्यक्ति इसको करेगा वो सावधान हो जाएगा तो ठीक कर लेगा अपने आप को, तो वो करप्ट होने से, भ्रष्ट होने से बच जाएगा, तो समण संघ को थोड़ा क्षति होने से बच जाएगी। कभी दिखाई दे कि ये नियम टूट रहा है तो लिख देना, बोल देना, वीडियो बना देना, चिल्ला पड़ना, यहाँ बता देना, जागते रहना, बताते रहना, क्योंकि जो घर में जागते रहते हैं उनके घर सुरक्षित रहते हैं, और जो सो जाते हैं वो हमारी तरह गुलाम बन जाते हैं जैसे हम बन गए। अगर हमारे जितने लोग हैं वो ना सोए होते तो आज हमें ये कवायद नहीं करनी पड़ती। आज हमें तीन सौ चौंतीस लोगों में से कुछ आराम से कहीं बैठ के सो रहे होते, कहीं किसी होटल में खाना खा रहे होते, कुछ विदेश में घूमने चले गए होते। ये जो संघर्ष करना पड़ता है, हम अपनी मौज मस्ती की ज़िंदगी का पूरा हिस्सा इसमें लगाते हैं, सिर्फ़ इसलिए लगाते हैं क्योंकि हमारे कुछ लोग सो गए हैं और एक नालायकी हमारी है कि हमने उनके ऊपर भरोसा किया। तो हमें अब अपने आप पर भरोसा करना है, अत्यदीपो भव बनना है। तो हमें कुछ दिन के लिए नेता, प्रधान, संगठन के जो लोग हैं उनको फ्री छोड़ दो, उनसे, उन पर कोई भरोसा मत करो और अपना काम करके हमें खुद इकट्ठे होना है। उनको ये कहना है कि भाई तुम सब इकट्ठे हो जाओ और जब तक तुम इकट्ठे नहीं होते हो हम इकट्ठे हो जाते हैं। तो जितनी जल्दी आपको अपने खुशहाली के दिन चाहिए, अपने अच्छे दिन चाहिए, उतनी तेज़ी से आपको इकट्ठा होना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ काम की प्रधानता है। आप ये सोचो कि हमने सुन लिया, हमने जान लिया और बात बन गई, तो भाई सुनने से और जानने से अगर बात बनती तो सभी सुनाते हैं, सभी बताते हैं, उससे बात नहीं बनती। सुनाने में, बताने में तो कहीं कोई कसर है नहीं, बस कसर जो है वो है काम करने में। तो सबको काम करना पड़ेगा, तो काम से घबराइए मत। संघ में काम का बंटवारा होता है। संघ में इंडिविजुअल काम करने की, अकेले काम करने की जो प्रवृत्ति है उसको अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि एकल व्यक्ति काम करता है तो थक जाता है। एकल व्यक्ति काम करेगा तो बहुत तेजी से काम करेगा, फिर डाउन हो जाएगा, तो काम रुक जाता है। ये सतत प्रक्रिया है। मतलब संघ जो काम करता है वो लगातार लगातार काम करता है। संघ ऐसे काम नहीं करता बहुत तेजी से हम दौड़े और एक किलोमीटर भाग के पहले पहुँच गए और फिर वहाँ बैठ के दो घंटे के लिए सुस्ता रहे। इससे बेहतर यह है कि आधा घंटे में उसको दूरी को धीरे करके पार कर लें, तो हम दो घंटे में चार किलोमीटर चले जाएँगे और तेज दौड़ने वाला दो घंटे में एक किलोमीटर जाएगा। तो हम लगातार चलते रहेंगे, अपना काम करते रहेंगे। इसलिए संघ ये कहता है कि आपको बहुत ज्यादा टाइम और बहुत ज्यादा रिसोर्सेज देने की आवश्यकता नहीं है। जितना बाबा साहब ने कहा है उतना ही दो आप। कितना कहा है? पांच परसेंट टाइम और पांच परसेंट रिसोर्सेज। रिसोर्सेज में क्या देना है? जो आपके पास है, मोबाइल फोन है तो उसका पांच परसेंट इस्तेमाल करके समाज को जोड़ो। अगर आपके पास में कार है तो समाज को पांच परसेंट उस कार को चलाओ समाज के लिए, समाज के पास जाओ, जाके कहो जुड़ना है जोड़ना है। आपके पास एजुकेशन है तो उसे समाज को दो ताकि समाज एजुकेशन हासिल कर सके। आपके पास में कुछ एक्स्ट्रा चीज है तो समाज को पांच परसेंट उसमें से दो ताकि वो समाज के काम आ सके।
समाज को जोड़ने के लिए अपने दिन का एक घंटा, बीस मिनट, एक घंटा, सोलह मिनट, पंद्रह मिनट लगाओ जो पाँच परसेंट बैठती हैं। उनको फ़ोन करो, उनकी पोस्ट बनाओ, उनको मोबाइल करो, मीटिंग में आओ, जोड़ो जोड़ो जुड़ो जोड़ो जुड़ो जोड़ो। यहाँ कई बार बताया है और बहुत सारी वीडियो भी हैं, जुड़ने और जोड़ने का एक भी नुकसान नहीं है और जुड़ने और जोड़ने के सारे फ़ायदे हैं। हम इसीलिए आज तक बचे रहे कि हमारे बुज़ुर्गों ने हमको जोड़ के रखा, चाहे भले ही मरे हुए जानवर का मांस खा के रखा, चाहे भले ही गालियाँ खा के रखा, चाहे भले ही उनके तन पे कपड़े नहीं थे, पर उन्होंने हमको जीवित रखा। और यहाँ तक जीवित रखा है कि हम आज यहाँ तीन सौ उनतीस लोग बैठे हैं तो हमारी ड्यूटी है कि हम अपने बच्चों को जीवित रखें। बाबा साहब के आशीर्वाद से, कृपा से आज हम इस लायक हैं और उन अपने बुज़ुर्गों से तो बहुत अच्छे लायक हैं, बहुत अच्छे जानकार हैं, बहुत अच्छे शरीर में हेल्दी हो गए हैं, बुद्धि में हेल्दी हो गए हैं, सब चीज हमें समझ में आ गई है। और अब तो हमारे पास में हमारा पुराना एजुकेशन जो समण संकीय जोड़ने और जोड़ने का तरीका वो भी आ गया है। अगर इसके बाद भी अगर हम कामयाब नहीं होते हैं तो हमारे पास कोई बहाना नहीं है, फिर तो हमारे बच्चे जाने ही जाने हैं, उन्हें कोई नहीं रोक पाएगा। इसलिए अपने बच्चों की खातिर, अपने बच्चों को बचाने की खातिर और जो पूर्वजों ने हमको बचाया है उस समृद्धि को आगे बढ़ाने की खातिर हमको तेजी से जुड़ना चाहिए, जोड़ना चाहिए। और जब हम जुड़ जाएँगे तो क्या करेंगे, ये प्रश्न आता है। तो हम जब जुड़ जाएँगे तो जो व्यक्ति जो चाहेगा वो कर लेगा और जिसको जो अच्छा लगता है वो करे। जिसको एजुकेशन फ़ील्ड में जाना है वो एजुकेशन में खूब काम करे, क्योंकि संघ साथ होगा। जिसको राजनीति में जाना है वो जाए, संघ में जाने की छूट है वो जाए। जब संघ में यहाँ करोड़ों लोग होंगे तो ज़ाहिर सी बात है, कहने की ज़रूरत नहीं है कि संघ से कोई जाएगा तो वो कोई दुश्मन तो होगा नहीं, अंडरस्टूड है। तो संघ में जो बिज़नेस करना चाहे वो करे, इतने सारे करोड़ों लोग होंगे तो उसके वैसे ही ग्राहक बन जाएँगे। तो संघ में कोई आदमी अगर ये कहे कि मैं बहुत ज्यादा सरकारी नौकरियाँ चाहता हूँ तो सरकार नौकरी भी देगी, क्योंकि संघ आपके साथ है। तो प्राइवेट में आपको आरक्षण चाहिए, सेक्टर में चाहिए तो वो मिलेगा। कोई ये कहे मैं अपनी इंडस्ट्री खोलना चाहता हूँ तो संघ साथ है। अगर ये संघ मिलके सौ सौ रुपए भी इकट्ठे करके देगा तो भी अरबों रुपए हो जाते तो इंडस्ट्री खुल जाती है। संघ अगर होता है तो कुछ भी काम कर सकता है, सोचने की आवश्यकता नहीं है, हर काम कर सकता है। और अगर संघ नहीं होगा तो आप हश्र देख रहे हैं हमारा, सत्तर साल में हम कहाँ से कहाँ तक आ गए। बस दस साल और है, दस साल के बाद तो हम ये कहने लायक नहीं रहेंगे, जोड़ो और जोड़ो, ये कहने की आवाज नहीं रहेगी, हम लगभग खत्म हो जाएँगे। इसलिए समय हमारे पास कम है, जिद्द है जुड़ने की, जितनी जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीतेंगे। जहां जहां जुड़े हैं वहां वहां जीते हैं, जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं। बार बार बताया जाता है, हर बार बताएँगे, हर बार बताएँगे, जुड़ना ही पड़ेगा, जीतना ही पड़ेगा। इसको आप मजबूरी समझ लें कि भाई हमको मजबूरी में जीतना पड़ेगा, तो भाई मजबूरी वाला काम ही करेंगे, हम तो जीतेंगे चाहे कुछ हो जाए। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
Sadhu sadhu.